Congress नेता Rahul Gandhi हर बात पर राजनीति करने सामने आ जाते हैं। बात बात पर वो Modi Sarkar को घेरने आ जाते हैं। लगातार मिल रही हार से हताश Congress के नेता और Rahul Gandhi समझ ही नहीं पा रहे हैं कि वो किस मुद्दे पर Modi Sarkar को घेरे, इसलिए वो झूठ का सहारा लेते हैं। कभी संविधान और आरक्षण पर अफवाह फैलाकर Modi Sarkar को घेरने की कोशिश करते हैं तो कभी किसी और मुद्दे पर। लेकिन Modi Sarkar ने संविधान हत्या दिवस मनाने का ऐलान कर लोगों को याद दिला दिया है कि इमरजेंसी लगाकर संविधान की हत्या किस पार्टी के नेता ने की थी। लेकिन Loksabha चुनाव के दौरान Congress BJP को लेकर दुष्प्रचार कर रही थी और चुनाव के बाद भी Congress के नेता वही कर रहे थे। लेकिन अब Congress की पोल खुल गई है। दोस्तों, इस साल के Loksabha चुनाव के बाद एग्जिट पोल आए थे। उस दिन शेयर बाजार ने खूब उछाल मारा था, लेकिन जिस दिन परिणाम आए उस दिन शेयर बाजार धड़ाम से गिर गया, जिसके बाद Rahul Gandhi ने अपने चित परिचित अंदाज में भ्रम फैलाने की कोशिश शुरू कर दी थी, जिसके बाद अब SEBI ने Rahul Gandhi के झूठ से पर्दा उठा दिया है। कैसे, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल इस साल संपन्न हुए Loksabha चुनाव के अंतिम चरण में मतदान के बाद एग्जिट पोल दिखाए गए थे। इसमें एक बार फिर से Narendra Modi की प्रचंड बहुमत से जीत बताई गई थी, जिसके बाद शेयर बाजार में जबरदस्त तेजी देखी गई थी। हालांकि मतगणना के दिन अनुकूल नतीजे नहीं आए और Share Market भरभरा कर गिर गई। इसे विपक्षी दलों खासकर Congress ने हेराफेरी बताया था। Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर BJP पर निशाना साधा था। हालांकि बाजार नियामक SEBI ने इससे इनकार कर दिया है। विपक्षी दलों के आरोप पर बाजार नियामक संस्था भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड ने इसकी जांच शुरू की थी। SEBI ने इस जांच को अब पूरी कर ली है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार SEBI का कहना है कि Loksabha चुनाव के एग्जिट पोल के दिन बाजार में कोई हेराफेरी या इनसाइड ट्रेडिंग नहीं हुई। सभी मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर से डेटा मांगा गया था। उनके गहन विश्लेषण में कोई गड़बड़ी नहीं मिली है। एग्जिट पोल के औसत अनुमान के अनुसार BJP के नेतृत्व वाली एनडीए गठबंधन को करीब तीन सौ सड़सठ सीटें मिलने की बात कही गई थी। इसके बाद अगले ही दिन यानी 3 जून को सेंसेक्स और निफ्टी में 3% से अधिक की बढ़ोतरी देखी गई। हालांकि मतगणना के दिन 4 जून को एनडीए को सिर्फ दो सौ तिरानवे सीटें मिली। इसके बाद बाजार में 6% की गिरावट आ गई थी, जिसके बाद Congress नेता Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बाजार में हेराफेरी का आरोप लगाया था। Rahul Gandhi ने इसे शेयर बाजार के इतिहास का सबसे बड़ा स्कैम करार दिया था और इसकी जांच संयुक्त संसदीय समिति से कराने की मांग की थी। वहीं Rahul Gandhi के बाद टीएमसी के राज्यसभा सांसद साकेत गोखले ने इसी तरह का आरोप लगाते हुए SEBI को एक पत्र लिखा था। अपने पत्र में गोखले ने लिखा था कि एग्जिट पोल कंपनियों ने एग्जिट पोल के प्रमाण से पहले अपने ग्राहकों को उन्नत जानकारी प्रदान की, जिससे उन्हें गैर सार्वजनिक जानकारी के माध्यम से शेयर बाजार में अनुचित और अंदरूनी लाभ मिला।
लेकिन अब इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद Rahul Gandhi सहित विपक्ष के वो नेता जो शेयर बाजार में हेराफेरी को लेकर BJP पर आरोप लगा रहे थे, उनके लिए बोलना मुश्किल हो गया है। अब Rahul Gandhi को भी सामने आना चाहिए और बताना चाहिए कि उन्होंने ये आरोप क्यों लगाए थे। Rahul Gandhi अब तक Modi Sarkar पर कई आरोप लगा चुके हैं, लेकिन अब तक एक भी आरोप साबित नहीं हुए हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।